Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम जानेंगे मिट्टी के बर्तन में दही जमाने के फ़ायदे और इसको किस तरह से जमाया जाता है, इन सब के बारे में हम आज के वीडियो में जानेंगे। दही हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। यह हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। इसमें मौजूद रासायनिक पदार्थ दूध की अपेक्षा जल्दी पच जाते हैं और इसके अलावा दही में प्रोटीन, लैक्टोज, कैल्शियम समेत कई विटामिन्स भी होते हैं। इसलिए आज हम आपको घर पर ही मटके में दही बनाने की विधि बताने जा रहे हैं, ताकि आपको बाज़ार से दही ना मंगवाना पड़े और आप घर पर ही अपने ठंडे और ताज़े दही का इस्तेमाल कर सकें। मटके में दही जमाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इसमें एक तो दही खट्टा नहीं होता है बिल्कुल भी। दही जमाने के लिए जिस तरह का प्रयोग किया जाता है, जिस बर्तन का प्रयोग किया जाता है, वह बर्तन दही को बहुत ज़्यादा खट्टा या एसिडिक बना सकता है। लेकिन मटके में अगर आप दही को जमाते हैं तो उसको ज़्यादा खट्टा नहीं होने देता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मटके में जमा हुआ दही एकदम गाढ़ा और मलाईदार होता है, क्योंकि दही में दूध में जितना भी एक्स्ट्रा पानी होता है वो मिट्टी का बर्तन उसको अपने अंदर सोख लेता है और इसकी वजह से हमारी दही इस प्रकार से गाढ़ी गाढ़ी बनती है। तो इसके लिए हम लेंगे इस तरह का कोई भी बर्तन, या मार्केट में आजकल बहुत सारे मिट्टी के बर्तन चलन में हैं। आप कोई भी बर्तन मार्केट से ला सकते हैं। मिट्टी के बर्तन के साथ साथ चीनी मिट्टी के बर्तन में भी दही बहुत ही अच्छी बनती है। और इस तरह से ही छोटी छोटी मटकियाँ जो हम दिवाली पर घर में लेकर आते हैं वो हमारी इधर उधर गिरती रहती हैं, तो इनको भी हम अच्छे से साफ़ करके दही जमाने में यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम इस मिट्टी के बर्तन को अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लेंगे। इसको हमने साबुन या सर्फ से साफ़ नहीं करना है, केवल अच्छे से रगड़ के किसी भी स्पंज के साथ इसको अंदर और बाहर दोनों तरफ से साफ़ पानी से अच्छे से धो लेंगे। इसी तरह से हम जो ये छोटी मटकियां हैं इनको भी अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लेंगे ताकि इसके अंदर कोई भी गंदगी या मिट्टी ना रह पाए। तो इन सभी को हम अच्छे से धो के साफ़ पानी में इसको पाँच सात घंटे के लिए या दो तीन घंटे के लिए पानी में भर के रख देंगे। और पानी में भर के रखने से क्या होता है कि इसके अंदर की जो नमी होती है वो पूरी हो जाती है और इसमें से मिट्टी वगैरह दही में या दूध में मिक्स नहीं होती है। तो ये देखिए हमारा बर्तन बिल्कुल तैयार हो गया है दही जमाने के लिए। इस दूध को हमने उबाल के रख लिया है और उबालने के बाद दूध को हमने इतना ठंडा करना है कि उसमें हम अपनी उंगली अगर डालें तो हमें सहन हो सके, यानी बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। और उसके अंदर अब हम दो चम्मच, यानी आधा किलो अगर हम दूध लेते हैं तो उसमें दो चम्मच दही काफ़ी है पहली बार जमाने के लिए। तो उसमें दही को हम बड़े ही अच्छे से, जैसे आपको दिखाया जा रहा है, खूब अच्छे से दही को हम मिक्स कर देंगे दूध में और इसको ढक्कन लगा करके किसी गर्म जगह पर रख देंगे। मिट्टी के बर्तन में जब हम दही जमाते हैं तो दूध थोड़ा सा तेज़ गर्म लिया जाता है क्योंकि मिट्टी ठंडी होती है। इसी तरह से जो हम छोटी मटकियों में दही जमाएंगे उसके लिए भी हम एक बर्तन में दूध को लेके उसमें दो चम्मच, एक चम्मच दही अच्छे से मिक्स कर देंगे, जैसा आप देख रहे हैं। पूरी तरह से दही को मिक्स करने के बाद हम इन छोटी मटकियों में भी इस दूध को डाल के रख देंगे और इनको ढककर किसी गर्म जगह पर, अगर सर्दियों का मौसम है तो इनको किसी गर्म कपड़े में या आटे के डब्बे में अगर हम रख देते हैं तो दही बहुत अच्छी जम जाती है। और गर्मियों के मौसम में तो ऐसे ही किचन में बाहर आराम से दही जम जाती है। तो इनको अब हम पाँच सात घंटे के लिए रख देंगे ढककर अच्छे से, तो हमारी दही पाँच सात घंटे के बाद जम करके तैयार हो जाती है। सर्दियों में थोड़ा सा एक दो घंटा ज़्यादा ले लेती है, गर्मियों में दो तीन घंटे में ही दही जम जाती है। तो ये देखिए हमारी दही कितनी अच्छी जम करके तैयार हो गई है। इसके अंदर जितना भी एक्स्ट्रा पानी है होता है वो मिट्टी अपने अंदर सोख लेती है और एक बड़ी ही अच्छी सी खुशबू अपनी दही के अंदर छोड़ देती है। तो ये देखिए दही हमारी इतनी गाढ़ी बनी है कि हम इसको चाकू से काट करके इस तरह से अलग करके देख सकते हैं, क्योंकि इसमें पानी की मात्रा बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरह से हम मिट्टी के बर्तन में दही जमाते हैं तो वो बहुत ही टेस्टी बनती है और खट्टी भी नहीं होती। ये देखिए हमारे छोटी जो ये मटकियाँ थी इनमें भी दही बढ़िया जमी है और ये देखिए बहुत ही शानदार हमारी दही जम गई है। तो अब हम इसको निकाल के अपने किसी बर्तन में रख देंगे और जो हमारा दही का बर्तन है उसको हम साथ ही धो करके जो इसके अंदर दही जमी होती है, इस तरह से हाथ से धो के सारे को निकाल लेंगे। उसको आप दही के रूप में, लस्सी के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही हम इस बर्तन को धो के अच्छे से कोई भी जैसे एक ब्रश ले लेते हैं जो कपड़े जिससे हम धोते हैं, और अच्छे से रगड़ के हम इसको साफ़ करके रख देंगे धूप में। धूप में इसको रख देने से इसके सारे बैक्टीरियाज ख़त्म हो जाते हैं और इसमें बड़ी ही अच्छी स्मेल आएगी। कुछ लोगों को शिकायत होती है कि मिट्टी के बर्तन में दही जमाने की बर्तन में अलग सी स्मेल आती है, तो वो इस तरह की कोई स्मेल आपको नहीं आएगी, तो इसलिए हमें इसको धूप में ही रख देना चाहिए। इसी तरह से हम चीनी मिट्टी के बर्तन में भी दही जमाएंगे। इसमें भी हमें दूध उसी तरह से थोड़ा सा गर्म लेना है और एक चम्मच या दो चम्मच दूध की मात्रा के अनुसार हमने इसमें दही मिलाना है और अच्छे से मिक्स करके हम इसको रख देंगे। और अगले दिन या तीन चार घंटे के बाद हम देखते हैं कि दही हमारी बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। इस तरह से हमारी सभी बर्तनों में दही बन करके तैयार है। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। तो मिलते हैं इसी तरह की अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।